तो क्या हाल चाल है भाई सबके? अब स्टार्ट करने जा रहे हैं 4.2। चलो देखो एक बार पहला क्वेश्चन पढ़ेंगे फटाफट से। Find the roots of the following quadratic equation by factorisation. देखो इसमें हमने क्या करना है, रूट्स निकालने हैं, मतलब सॉल्यूशन निकालना है। सॉल्यूशन होता क्या है, कोई भी चीज है, जैसे मैंने यहाँ लिखा x प्लस फाइव, सॉरी एक सेकंड रुकना, जैसे मैं अब लिखने वाला हूँ यहाँ पे, मैंने लिखा यहाँ पे x plus five, x plus five equal to seven, और मैं पूछूं आपको इसका सॉल्यूशन क्या है। सॉल्यूशन का छोटा सा अर्थ है कि x की वैल्यू क्या है। तो भाई x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सेवन माइनस फाइव, मतलब x की वैल्यू आ गई टू। इसी को क्या कहेंगे हम, सॉल्यूशन। ठीक है, बस यही सॉल्यूशन है, इनकी वैल्यू निकालनी। एक जो गजब की बात है, जो इंट्रोडक्शन में मैंने बताया भी है कि जो ये क्या है, x की पावर वन, ये लीनियर इक्वेशन है। लीनियर इक्वेशन में x की एक वैल्यू होती है, ये x की पावर है टू, ये है Quadratic equation, इसमें x की दो वैल्यू होती है। अगर बात करें क्यूबिक जिसमें x की पावर थ्री होती है, तो वहां पे वैल्यू कितनी होंगी, वहां वैल्यू हो जाएंगी तीन। क्लियर है भाई यहाँ तक? आओ देखते हैं एक बार। सबसे पहले हम इसको सॉल्व करते हैं बड़े ही प्यार मोहब्बत के साथ। एक बात बताओ, सबसे पहले तरीका क्या है फैक्टराइजेशन मेथड का, इसको हम स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म भी बोलते हैं। इसमें जो बीच वाला टर्म है हम इसको दो हिस्सों में तोड़ देते हैं, ठीक है, स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म। उसका तरीका क्या है, जो कांस्टेंट टर्म है और जो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है, जो कि यहाँ पे कितना है, वन है, इन दोनों की मल्टीप्लाई करते हैं। तो टेन इंटू वन करेंगे तो आएगा भाई टेन, ठीक है। अब इसको ऐसे दो हिस्सों में तोड़ो, जो प्लस माइनस करके क्या आ जाए, प्लस माइनस करके थ्री आ जाए। तो टेन के ऐसे दो फैक्टर होते हैं भाई, फाइव और टू। फाइव और टू का इस्तेमाल करके हम क्या ला सकते हैं, थ्री। लेकिन चाहिए कैसा, चाहिए हमें माइनस का, तो माइनस का थ्री चाहिए, तो इसके आगे माइनस लगा लो, इसके आगे प्लस लगा लो, तो हमें मिल जाएगा माइनस का थ्री। तो हमारे पास दो फैक्टर आ गए, एक माइनस का फाइव और एक प्लस का टू, उनका हम यहाँ इस्तेमाल करेंगे। देखो x square as it is, ये माइनस थ्री एक्स की जगह हम लिखेंगे माइनस फाइव एक्स प्लस का टू एक्स, ठीक है जी, इसका काम खत्म। अब इसे देखो आगे माइनस का ten as it is equal to zero, x square. अब आगे के जो दो हैं और ये दो हैं, ये दो, इन दोनों टर्म में से कॉमन देखना, इसमें क्या कॉमन है, तो आप कहोगे एक्स कॉमन है, बचा क्या एक्स माइनस फाइव। इसमें क्या कॉमन है भाई, तो इसमें कॉमन है टू, क्या बचा एक्स माइनस फाइव। अब आप देखोगे क्या कॉमन है, तो इधर एक्स माइनस फाइव कॉमन है, इधर भी एक्स माइनस फाइव कॉमन है, तो इससे एक्स माइनस फाइव आ गया कॉमन, और बचा क्या इधर, इधर बचा एक्स और इधर क्या बचा टू। ये आपके दो फैक्टर हैं, ठीक है। और सॉल्यूशन निकालने के लिए एक बार इसको जीरो रख देंगे और एक बार इसको जीरो रख देंगे। जब हम इसको जीरो रखेंगे तो देखते हैं क्या आएगी वैल्यू, और एक बार इसको जीरो रखेंगे तो यहाँ से क्या वैल्यू आएगी, यहाँ से x की वैल्यू आएगी प्लस का फाइव, उधर जाके प्लस का हो जाएगा, और ये प्लस का टू है उधर जाके माइनस का टू हो जाएगा। ये था भाई पहला वाला पार्ट, क्लियर है। ये आ गया हमारा सॉल्यूशन। इसके बाद देखते हैं सेकंड वाला पार्ट।
ध्यान से देखेंगे, two x square plus x minus six equal to zero. मैंने आपको बताया है कांस्टेंट टर्म और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, इन दोनों की करते हैं मल्टीप्लाई, तो सिक्स इंटू टू ये आएगा क्या आपका, ये आएगा आपका ट्वेल्व। और ट्वेल्व के ऐसे दो फैक्टर करो जो प्लस माइनस करके बीच वाला टर्म आ जाए, बीच वाला मतलब एक्स का कोफिशिएंट, और एक्स का कोफिशिएंट क्या है वन, कुछ नहीं होता तो वन मानते हैं, तो भाई प्लस माइनस करके वन आ जाए, ऐसे दो फैक्टर सोचो ट्वेल्व के, तो ऐसे टू फैक्टर होते हैं ट्वेल्व के, फोर और थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व। क्लियर है? अगर कोई बालक नहीं समझ पा रहा है कि फैक्टर कैसे करते हैं तो बिल्कुल ऐसे कर ले बड़े प्यार से, टू से सिक्स, टू से थ्री और थ्री से वन। अब ये तीन फैक्टर है हमारे पास, टू है, टू है और थ्री है। इनको ऐसे दो फैक्टर बनाओ, ऐसे एडजस्ट करो कि वन आ जाए। तो आप कहोगे कि इन दोनों को साथ में ले लो, इसको अकेला कर दो, तो क्या हो जाएगा सिक्स और टू। क्या सिक्स और टू से हमारे पास वन आ रहा है? नहीं। दूसरा ऑप्शन हमारे पास क्या है कि इन दोनों को साथ में कर लो, इसको अकेला कर लो, ये हो गया फोर और ये हो गया थ्री, इससे क्या आ सकता है हमारे पास वन आ सकता है? जी बिल्कुल आ सकता है। ऐसे हमको बेसिक फैक्टर निकालने होते हैं। और इधर देखते हैं, हमें फैक्टर मिल गए फोर और थ्री, प्लस का वन चाहिए तो माइनस का बीच में आ जाएगा, मतलब थ्री माइनस का हो जाएगा। अब इसमें लगाते हैं टू एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे लिख लो four x minus three x minus six equal to zero. अब इन दोनों में और इन दोनों में देखेंगे क्या कॉमन है, तो आप पहले देख पा रहे हो इन दोनों में भाई टू एक्स कॉमन और एक्स प्लस फोर बचा। क्लियर है जी? इसमें आप देखोगे माइनस थ्री हमने कॉमन ले लिया, अब क्या बचा एक्स, क्योंकि माइनस कॉमन लिया है तो ये साइन चेंज होगा, ये हो जाएगा प्लस का, और थ्री अगर कॉमन गया तो यहाँ क्या बचा, यहाँ बचा टू। उम्मीद है इतनी बात समझ में आई होगी। अब इन दोनों में क्या कॉमन है, तो इन दोनों में आप देख पा रहे हो एक्स प्लस फोर और एक्स, एक सेकंड देखो यहाँ पे हमने जब टू एक्स लिया कॉमन तो यहाँ फोर नहीं बचेगा, यहाँ पे क्या बचेगा भाई, यहाँ पे बचेगा आपका, यहाँ बचेगा आपका टू। क्लियर है? टू एक्स तो कॉमन जा चुका है तो टू ही बचेगा। तो आप देख रहे हो यहाँ भी एक्स प्लस टू और यहाँ भी एक्स प्लस टू, ये क्या आ गया एक्स प्लस टू और ये बचा क्या इधर two x minus three equal to zero. Clear है जी? अब आगे देखते हैं, x प्लस टू को एक बार जीरो के बराबर रख देंगे और इधर टू एक्स माइनस थ्री को एक बार जीरो के बराबर रख देंगे। यहां से x की वैल्यू आ जाएगी माइनस का टू और भाई यहां से x की वैल्यू आ जाएगी माइनस का थ्री, सॉरी प्लस का थ्री और उधर जाके प्लस का थ्री और ये नीचे चला जाएगा डिवाइड में, एक वैल्यू ये आ जाएगी। ये था अपना सेकंड वाला पार्ट। अब देखते हैं थर्ड वाला पार्ट। एक बार नोट कर लेंगे इसको फटाफट से पॉज करके वीडियो। चलो जी आते हैं तीसरे वाले में। हाँ जी बताओ। अब आते हैं भाई थर्ड वाले पार्ट पे। थर्ड वाला पार्ट, उससे पहले ओहो देख रहे हो जलवे इसके, यहाँ से हम उठाएंगे अपना शस्त्र। ये रहा अपना शस्त्र जो कि आने में थोड़ा सा समय लेता है। इसको रखेंगे यहाँ पे, सुंदर सी एक पेन लेंगे ये वाला, इससे ज़्यादा सुंदर ये वाला, तो इसको मिटा देंगे। आ जाओ। चलो भाई देखो थर्ड वाला पार्ट क्या है।
थर्ड वाला पार्ट है root two x square plus का सेवन एक्स प्लस का five root two equal to zero. भाई इसको सॉल्व करते हैं। कुछ बच्चों की रूट को देख करके बड़ी हालत खराब होती है, कुछ नहीं, बड़े प्यार से समझना। देखो ये कांस्टेंट है, ये एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है, दोनों को क्या कर देंगे मल्टीप्लाई, दोनों का मल्टीप्लाई करके क्या आएगा तो आप समझते हो इसका मतलब क्या, root two into root two two, इसका मतलब फाइव इंटू टू, ये कितना हो गया टेन। अब भैया टेन के ऐसे दो फैक्टर करो कि प्लस माइनस करके सेवन आ जाए, टेन के ऐसे दो फैक्टर करो कि प्लस माइनस करके सेवन आ जाए। तो भैया ऐसे दो फैक्टर क्या हो सकते हैं, इसके तो होते ही दो फैक्टर हैं फाइव और टू। अगर हम दोनों को ऐड कर देते हैं तो क्या आ जाएगा भैया सेवन आ जाएगा। सिंपल, दो फैक्टर मिलके प्लस का फाइव प्लस का टू। आओ देखते हैं, पहला वाला टर्म एक्स स्क्वायर का टर्म एज इट इज। अब इसको कैसे लिखेंगे, इसको आप लिखोगे five x plus two x, तोड़ दिया, ब्रेक कर दिया हमने सेवन को, आगे five root two is equal to zero. आओ भाई अब इन दोनों में से क्या कॉमन है, तो आप कहोगे इन दोनों में से सिर्फ एक्स कॉमन है। क्या बचा, रूट टू एक्स और प्लस का फाइव, क्या बचा रूट टू एक्स और प्लस का फाइव प्लस इन दोनों में क्या कॉमन है, बहुत ध्यान से सोच कर जवाब देना, इन दोनों क्या कॉमन है। भाई ये जो टू है और ये फाइव रूट टू है, इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में रूट टू कॉमन है। क्यों है एक बार देखो, ये जो टू है इसको हम क्या लिख सकते हैं, root two into root two, और ये जो फाइव है ये तो है ही फाइव इंटू रूट टू। तो मैं पूछूं दोनों में क्या कॉमन है, तो आप कहोगे रूट टू कॉमन है, हाँ या ना। तो इसमें से हम लेंगे रूट टू कॉमन, हमने ले लिया रूट टू कॉमन, बचा क्या अंदर, तो बचा भाई रूट टू, इसके अंदर एक रूट टू रह गया तो रूट टू एक्स प्लस यहाँ क्या बचा रूट टू जाने के बाद five is equal to zero. Clear है भाई। आगे देखो अब यहाँ पे क्या कॉमन है जी, ये वाला टर्म कॉमन है दोनों में, तो इसको लिख लेंगे two x plus five, sorry root two x plus five into x plus root two is equal to zero. अब भाई एक बार इसको जीरो के बराबर रख लेते हैं, plus five equal to zero, और एक बार x plus root two is equal to zero. यहाँ से x की वैल्यू देखो रूट टू एक्स बराबर माइनस का फाइव और भाई x बराबर माइनस फाइव अपॉन टू, यहाँ से ये वैल्यू आ गई, यहाँ पे x इक्वल टू माइनस का रूट टू, बस ये वैल्यू आ गई। ये रही x की वैल्यू, ये रही x की वैल्यू, दोनों रूट्स निकल गए। क्लियर है भाई। आओ अगले वाले पार्ट पे चलते हैं। देखो भाई अब देखते हैं अगला वाला फोर्थ वाला पार्ट। लो जी एक लाइन सुंदर सी और खींच दी मैंने। चलो देखो two x square minus x plus one upon eight is equal to zero, ये है हमारा फोर्थ वाला पार्ट। भाई इसमें एक दुविधा है कि इसमें अपॉन में एट है, तो क्या करें, तो भैया इसका ले लो पूरे का एलसीएम आंख बंद करके, ये ले लिया एलसीएम, तो यहाँ आएगा सिक्सटीन एक्स स्क्वायर ठीक है, अब ऐसा कोई नहीं होगा जिसको ये पता ना हो कि सिक्सटीन एक्स स्क्वायर क्यों आया। अगर ऐसा कोई है तो अपना एडमिशन लो फिर दूसरी में। देखो भैया इसके आगे क्या करेंगे, अपॉन में वन है, फिर एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, माइनस का eight x plus eight eight as it is है तो ऊपर वाला सेम आ जाता है इक्वल टू जीरो। क्लियर है भाई? आगे देखो, दूसरी में ले मत लियो, कोई बात नहीं, ऐसा हो जाता है, हम बता देते हैं एक बार भैया इन सब के नीचे वन वन मान लो, ठीक है, वन से जा रहा एट टाइम, तो एट टू जा सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, ये प्रोसेस होता तो पता होगा। चलो आगे देखो, इक्वेशन क्या बनी, sixteen x square minus eight x plus का वन, एट उधर जाके मल्टीप्लाई होगा, ये जीरो बन जाएगा। क्लियर है जी? अब आपकी प्रॉपर इक्वेशन तैयार होगी। अब आपने एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म की करनी है मल्टीप्लाई, सिक्सटीन इंटू वन आएगा सिक्सटीन, ऐसे दो फैक्टर करने हैं जो बीच वाला आ जाए, मतलब माइनस का एट आ जाए। तो आप जानते हो सिक्सटीन के ऐसे दो फैक्टर क्या हो सकते हैं, तो आप कहोगे फोर फोर जा सिक्सटीन, चाहिए माइनस का एट, तो भाई किसी एक को प्लस माइनस करने से बात नहीं बनेगी, दोनों को ही माइनस माइनस लगाओ तब ये जाके माइनस का एट बनेगा। दोनों फैक्टर मिल गए, माइनस फोर और माइनस फोर यूज कर लेते हैं। Sixteen x square minus four x minus four x plus का one is equal to zero. अब इन दोनों में क्या कॉमन है फटाफट से देख के बताओ, तो आप कहोगे इन दोनों में कॉमन है भाई फोर एक्स, यहाँ क्या बचा फोर एक्स माइनस वन, यहाँ पे क्या कॉमन है तो घंटा कॉमन है, यहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं है। तो यहाँ पे क्या रहेगा भाई मामला, फोर एक्स माइनस कॉमन लिया तो अंदर साइन चेंज होकर one is equal to zero. Clear है जी यहाँ तक? आओ फटाफट से, फोर एक्स माइनस वन दोनों में कॉमन है, फोर एक्स माइनस वन और ये क्या बचा फोर एक्स माइनस वन, तो गजब हो गया जी, दोनों एक जैसे आ गए। क्या आते हैं एक जैसे? बिल्कुल आते हैं जी एक जैसे। आओ देखो यहाँ से फोर एक्स माइनस वन को जीरो रख देंगे और यहाँ पे फोर एक्स माइनस वन को जीरो रख देंगे। यहाँ से जो एक्स की वैल्यू आएगी ये इधर जाके प्लस का और ये मल्टीप्लाई में ये आ गया अपॉन में। क्लियर है जी? यहाँ से भी सेम वैल्यू आएगी, एक्स की वैल्यू वन अपॉन फोर। ये रहे अपने आंसर्स, इनको फटाफट से नोट डाउन कर लो और आगे चलते हैं, या स्क्रीनशॉट ले लो। चलो जी अब देखते हैं थर्ड वाला, लास्ट वाला, लास्ट वाला पार्ट है फिफ्थ। ये जी अद्भुत तरीके से गायब। अब देखो solution, ten x square minus twenty x plus one, इसकी और इसकी करते हैं मल्टीप्लाई, टेन हंड्रेड इंटू वन करेंगे तो आएगा हंड्रेड। ऐसे दो इसके फैक्टर करो जिससे कि माइनस का ट्वेंटी आ जाए। तो माइनस का ट्वेंटी कैसे इसके दो फैक्टर हो सकते हैं, आराम से दिमाग में आ रहे हैं, टेन इंटू टेन हंड्रेड होता है, तो भैया टेन और टेन ये हंड्रेड होता है, इन दोनों का इस्तेमाल करके माइनस ट्वेंटी चाहिए, इस पर भी माइनस लगा लो और इस पर भी माइनस लगा लो, आ गया माइनस का ट्वेंटी। देखो hundred x square as it is, minus twenty को हम लिखेंगे माइनस का टेन एक्स माइनस का ten x plus one is equal to zero.
इन दोनों में और इन दोनों में कॉमन देखेंगे तो आप कहोगे इन दोनों में कॉमन है भाई टेन एक्स, तो यहाँ क्या बचा एक्स माइनस वन, इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, ten x minus one. Clear है जी। आगे देखना क्या, ओहो बहुत सुंदर जबरदस्त, बताते नहीं चुप चुप देख रहे हो भैया। हम टेन एक्स कॉमन आया तो क्या बचेगा टेन एक्स, क्लियर है। टेन एक्स और टेन एक्स आप देख भी लिया करो, ये दोनों अगर सेम नहीं आ रहे तो सिचुएशन गड़बड़ है, ठीक है, व्यवस्था खराब है। फिर देखो टेन एक्स माइनस वन और ये क्या है टेन एक्स माइनस, ये सारा कॉमन चला गया तो वन बचा इज इक्वल टू जीरो। अब भैया इसको भी जीरो के बराबर रख देंगे और इसको भी जीरो के बराबर रख देंगे। यहां से क्या आ जाएगा tan x, tan x equal to कितना भाई, tan x equal to plus का वन और x equal to one upon ten, ठीक है। यहां से tan x is equal to one और x equal to one upon ten. खत्म कहानी। अब क्या देख रहा हूँ, पहला क्वेश्चन समाप्त कर लो नोट डाउन।